नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, ये बीज बड़े से बड़े रोगों को मिटा देता है, तभी इसका उपयोग 4000 वर्षों से होता आ रहा है। आइए जानते हैं इसके बारे में। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं नीम के बीज के बारे में। नीम का बीज, जी हाँ, क्या आप जानते हैं कि 4000 वर्षों से नीम का उपयोग ayurvedic औषधि के रूप में किया जा रहा है? जी हाँ, यह कोई आश्चर्य करने वाली बात नहीं है, क्योंकि नीम से होने वाले फायदों के बारे में हम सभी जानते हैं, परंतु इसके साथ साथ नीम के बीज से भी बहुत से लाभ होते हैं। क्या आप नीम के बीज के होने वाले फायदों के बारे में जानना चाहते हैं? तो सुनिए हमारे इस वॉइस ओवर को। नीम के बीज किस प्रकार से उपयोगी हैं, इस बात में कोई राज नहीं है कि नीम की पत्तियों का उपयोग विभिन्न प्रकार की औषधियों के रूप में किया जाता है। हृदय से संबंधित समस्याओं, वायरल बीमारियों, आंखों से संबंधित बीमारियों तथा आंत की बीमारियों इत्यादि के उपचार में इनका उपयोग किया जाता है। बहुत से घरों में कपड़ों और खाद्य पदार्थों को कीटों से बचाने के लिए नीम का उपयोग प्राकृतिक कीटनाशक की तरह किया जाता है। नीम के बीज भी बहुत उपयोगी हैं। यहाँ नीम के बीज के हम आपको 10 उपाय बता रहे हैं जिससे आपको ये फायदे होंगे। सबसे पहले तो त्वचा की देखभाल के लिए नीम के बीज के तेल का उपयोग सामान्यतः हर्बल उत्पादों में घटक के रूप में किया जाता है। यह लाभकारी तेल, साबुन, क्रीम, लोशन, फेस वॉश इत्यादि में मिलता है, क्योंकि यह एक प्राकृतिक एंटीफंगल और एंटीसेप्टिक है। अतः इसका उपयोग त्वचा से संबंधित विभिन्न समस्याओं जैसे सोरेसिस, एक्जिमा, मुहासे, रिंगवर्म इत्यादि में किया जाता है। नीम के बीज के तेल से आपकी त्वचा नर्म, चिकनी और चमकदार बनती है। इससे त्वचा स्वस्थ और दाग धब्बों से मुक्त रहती है। बालों की देखभाल, जी हाँ, सामान्यतः हर्बल शैम्पू में नीम का तेल होता है। नीम तेल युक्त शैम्पू का बालों पर शानदार प्रभाव पड़ता है। नीम युक्त शैम्पू से बाल धोने पर न वे केवल सुंदर दिखते हैं, बल्कि यह बालों के झड़ने और समय से पहले बालों के सफ़ेद होने जैसी समस्याओं को दूर रखता है। स्वस्थ और चमकीले बालों के लिए आप नीम के तेल का उपयोग कर सकते हैं। आँखों और कानों के लिए मरहम के रूप में, जी हाँ, नीम के बीज के सत्व का उपयोग आँखों और कानों के लिए मरहम और ड्रॉप बनाने में किया जाता है। इनमें एंटीबैक्टीरियल गुण होता है जो आँखों और कानों में संक्रमण पैदा करने वाले बैक्टीरिया से लड़ने में सहायक होता है। विशेषज्ञों के अनुसार आँखों और कानों में कीटाणुओं और जीवाणुओं के कारण होने वाले संक्रमण के उपचार में नीम के बीज के सत्व से बने ड्रॉप्स और आइंटमेंट का उपयोग बहुत प्रभावी तरीके से किया जा सकता है। मलेरिया की रोकथाम में सहायक, ayurvedic औषधि प्रणाली में मलेरिया के प्रभावी उपचार में नीम का उपयोग किया जाता है। शोधकर्ताओं के अनुसार नीम के पीसे हुए बीजों की दुर्गंध मच्छरों को दूर रखती है तथा उन्हें अंडे देने से भी रोकती है। नीम के वृक्ष के बीजों से मिलने वाले नीम के शुद्ध तेल का उपयोग मच्छरों को अंडे देने से रोकता है, जिससे मलेरिया की रोकथाम होती है। जन्म नियंत्रण, जी हाँ, यह पाया गया है कि महिलाओं तथा पुरुषों दोनों में जन्म नियंत्रण के लिए नीम प्रभावी रूप से उपयोगी है। महिलाओं में गर्भावस्था को रोकने के लिए नीम के तेल का उपयोग लुब्रिकेंट के रूप में किया जा सकता है। यदि आप परिवार प्रारंभ करने की योजना बना रहे हैं तो निश्चित ही आपको नीम का उपयोग नहीं करना चाहिए। गर्भवती माओं को भी इससे दूर रहना चाहिए। पिस्सुओं को दूर करने में सहायक। नीम का तेल आपके पालतू जानवर के लिए भी उपयोगी होता है। यदि आपका कुत्ता या बिल्ली पिस्सुओं से संक्रमित है तो उनके बालों पर नीम का तेल लगाएं। इससे आपके पालतू जानवर के बाल स्वस्थ और चमकीले हो जाएंगे। जी हाँ, स्वस्थ और चमकीले हो जाएंगे। इस उपचार का लाभ यह होता है कि इससे जानवर को कोई नुकसान नहीं होता, अतः आपको अपने पालतू जानवर के स्वास्थ्य या सुरक्षा के बारे में चिंता करने की भी आवश्यकता नहीं होगी। मिट्टी के पोषक बनाता है ये। जी हाँ, नीम के बीजों से तेल निकालने के बाद जो अवशेष बचता है उसमें नीम की टिकिया बनाई जाती है। मिट्टी को पोषक बनाने के लिए इस जैविक पदार्थ के रूप में मिट्टी में मिलाया जाता है इसे। यह मिट्टी में नाइट्रोजन को कम होने से रोकता है क्योंकि यह नाइट्रीकरण को रोकता है। कीड़ों को दूर रखने में सहायक। नीम के बीज का तेल एक उत्कृष्ट कीट निरोधक है। माली बागीचे में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के कीड़ों जैसे इल्ली, घून, टिड्डी, झिंगुर इत्यादि को पेड़ पौधों से दूर रखने के लिए इसका उपयोग करते हैं। आप घर पर भी चींटी, दीमक, तिलचट्टे, मक्खी, खटमल इत्यादि को दूर रखने के लिए नीम के तेल का उपयोग कर सकते हैं। कीटनाशक। ऑर्गेनिक खेती करने वाले कृषक कीटों के संक्रमण को रोकने के लिए नीम के बीज के तेल का उपयोग करते हैं। नीम के पिसे हुए बीजों को रात भर पानी में भिगो कर रखा जाता है तथा इस पानी का फसलों पर छिड़काव किया जाता है। यह छिड़काव अंडों को निष्क्रिय करता है, कीटों को दूर रखता है तथा उन्हें मारने में सहायक होता है। एक बार छिड़काव होने पर भूख के कारण कीड़े कुछ ही दिनों में मर जाते हैं। नीम के बीज से बने कीटनाशक उत्कृष्ट होते हैं क्योंकि ये रसायन मुक्त होते हैं। अन्य बीमारियों के उपचार में भी ये सहायक होता है। नीम के पेड़ बड़े पत्तों और बीजों से चाय बनाई जा सकती है। हालांकि ये बहुत अधिक कड़वे होते हैं तथा इन्हें पीना बहुत मुश्किल होता है, परंतु यह स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक होती है। यह किडनी, मूत्राशय और प्रोस्टेट से संबंधित बीमारियों के उपचार में बहुत प्रभावी है। यह उपचार दशकों से चला आ रहा है, परंतु आज भी लोकप्रिय है क्योंकि इसका फायदा होता है। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।